जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं army में निकली एक बहुत बड़ी भर्ती के बारे में। तो सबसे पहले तो हम आपको बता देना चाहते हैं कि इस समय हम हैं indian army की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर हम आपके लिए इस भर्ती से रिलेटेड ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बात बता देना चाहता हूं कि अगर आप बिहार के स्टेट के रहने वाले हैं तो आपके लिए मैं बहुत बड़ी वीडियो लेकर आया हूं, आपको ये वीडियो एंड तक जरूर देखना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपके लिए बताऊंगा कि बिहार की कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट और कौन-कौन से एआरओ में भर्ती निकल चुकी है। तो वीडियो छोड़कर कहीं मत जाइएगा, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। तो दोस्तों, indian army की ऑफिशियल वेबसाइट पर इस समय हम हैं। तो यहाँ पर अगर आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे व्यू ऑल पे, जहाँ पर जेसीओ और ओआर की एंट्री की जो भी दोस्तों भर्ती की इन्फॉर्मेशन है वो अपलोड की जाती है। तो इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों हमारे सामने indian army में पूरी इंडिया में निकली हुई भर्ती की डिटेल जो है वो आ जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे हैं, आज मैं आपके लिए केवल बिहार के, बिहार स्टेट में निकली भर्तियों के बारे में बताऊंगा। तो सबसे पहले तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर बिहार के करीब चार से पाँच एआरओ में भर्ती निकल चुकी है, जिसके अंतर्गत दोस्तों करीब बिहार की बाईस से तेईस, करीब पच्चीस से तीस जो है वो डिस्ट्रिक्ट्स में भर्ती होनी है। तो बहुत बड़ी भर्ती दोस्तों indian army की बिहार में शुरू हो चुकी है। तो सबसे पहले दोस्तों आप देखेंगे army recruitment rally for man by ARO Gaya. ठीक है, तो ये गया एआरओ की तरफ से भर्ती है दोस्तों। उसके बाद में दोस्तों आप देखेंगे एआरओ कटिहार रैली नोटिफिकेशन 2020-21, ये कटिहार एआरओ की तरफ से भर्ती निकली हुई है दोस्तों। उसके बाद में आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर army recruitment rally for man Muzaffarpur, ये मुजफ्फरपुर एआरओ की तरफ से निकली हुई भर्ती है दोस्तों। और उसके बाद में जो चौथा एआरओ है जिसने भर्ती निकाली है उसका नाम है दानापुर। ठीक है, ये जो भर्ती है वो दानापुर एआरओ की तरफ से निकाली गई है। अब दोस्तों मैं इन सभी भर्तियों के ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके लिए डाउनलोड करके वन बाय वन दिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर इसको डाउनलोड कर लेता हूं। उसके बाद में आप देखेंगे यहाँ पर कटिहार की जो भर्ती हुई है उसको डाउनलोड कर लेते हैं। और उसके बाद में दोस्तों ये जो मुजफ्फरपुर एआरओ की तरफ से भर्ती निकली है इसके लिए डाउनलोड करते हैं। और उसके बाद में हम अपने लास्ट एआरओ जो कि दानापुर एआरओ है इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड कर लेते हैं। अभी दोस्तों मैंने आपके सामने ही इन ऑफिशियल नोटिफिकेशन के लिए डाउनलोड किया है। मैं एक एक नोटिफिकेशन के लिए आपके लिए बता दूं कि कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स की जो है वो भर्ती निकल चुकी है। तो सबसे आप, सबसे पहले आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर गया ए आर ओ है, मैं इसको जूम कर लेता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर कटिहार ए आर ओ है और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों मुजफ्फरपुर ए आर ओ और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये दोस्तों दानापुर ए आर ओ का है। नेट थोड़ा स्लो है जिसके कारण से ये अभी तक डाउनलोड नहीं हो पाया है। तो ये अभी डाउनलोड हो चुका दोस्तों, मैं आपके लिए इसको भी जूम करके पूरा दिखा देता हूँ। देखिए ये दानापुर ए आर ओ, एक बार आपको फिर से बता देता हूँ, दानापुर ए आर ओ, उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर मुजफ्फरपुर ए आर ओ और आपका कटिहार और यहाँ पे गया ए आर ओ, ठीक है। एक एक करके सभी में कौन कौन सी ट्रेड्स के लिए भर्ती निकली हुई है पूरी बात मैं आपको बता दूं। एक कॉमन है दोस्तों यहाँ पर एक बात कि यहाँ पर जो ट्रेड्स भर्ती है वो सभी ट्रेड्स के लिए निकली हुई है, ठीक है। तो आपके लिए मुझे पूरी नोटिफिकेशन दिखाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको एंड में दिखा दूंगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, soldier general duty, soldier trades, sorry soldier technical, soldier nursing assistant और सोल्जर क्लर्क्स, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं इन्हीं एआरओ की जहाँ से मैंने ये भर्ती, ये नोटिफिकेशन को डाउनलोड किया है, वहीं पर दोस्तों इनके साथ साथ ट्रेड्समैन की भर्ती का भी अलग से नोटिफिकेशन दी गई है, जैसे कि मुजफ्फरपुर, उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर दानापुर और उसके बाद में यहाँ पर आपके लिए गया एआरओ और ये कटिहार एआरओ, पूरे के पूरे एआरओ की यहाँ पर भर्तियाँ निकली हुई हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो दानापुर एआरओ में है उसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 16 दिसंबर 2020 से 14 जनवरी 2020 के बीच, 14 जनवरी 2021 के बीच में आप कर सकते हैं। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपकी जो नेक्स्ट भर्ती है जो कि मुजफ्फरपुर एआरओ की तरफ से निकाली गई है, इसके भी आप जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 16 दिसंबर 2020 से 14 जनवरी 2021 तक कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा कटिहार एआरओ, जिसके आप रजिस्ट्रेशन 20 दिसंबर 2020 से और 2 फरवरी 2021 तक कर सकते हैं। उसके बाद में आता है हमारा गया एआरओ, इसके भी दोस्तों आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो 20 दिसंबर 2020 से 2 फरवरी 2021 के बीच में कर सकते हैं। अभी कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स की यहाँ पर भर्ती होनी है वो भी हम आपको पूरी जानकारी दे देते हैं। तो दानापुर एआरओ के अंडर में दोस्तों पटना, बक्सर, भोजपुर, मैं आपको सही से हाईलाइट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर दोस्तों पटना, बक्सर, भोजपुर, सिवान, सारण, गोपालगंज और वैशाली डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ बिहार, तो ये दानापुर एआरओ के अंडर में भर्ती होनी है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट जो है वो मुजफ्फरपुर एआरओ है और मुजफ्फरपुर एआरओ जो है दोस्तों इसके अंडर अंतर्गत यहाँ पर आपके लिए वेस्ट चंपारण, ईस्ट चंपारण, उसके बाद में सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर, मधुबनी, दरभंगा एंड समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट्स की भर्ती होनी है, ठीक है। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपका यहाँ पे कटिहार एआरओ। कटिहार एआरओ के लिए जो आपकी भर्ती है दोस्तों वो कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के युवा इसमें भर्ती देख सकते हैं। ये है अररिया, बंका, बेगूसराय, भागलपुर, कटिहार, खगड़िया, किशनगंज, माधेपुर, मुंगेर, पुरैनिया, सहरसा एंड सुपौल, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो आपका लास्ट एआरओ है जो कि गया एआरओ, तो गया एआरओ के अंतर्गत आप दोस्तों भर्ती देख सकते हैं अरवल, औरंगाबाद, गया, जमुई, जहानाबाद, कैमूर और उसके बाद में लखीसराय, उसके बाद में नालंदा और नवादा और रोहतास एंड शेखपुरा, ये डिस्ट्रिक्ट्स के अगर रहने वाले हैं आप तो आप भर्ती देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बिहार के युवाओं के लिए चार एआरओ ने भर्ती निकाल चुकी है। ये बहुत बड़ी भर्ती है दोस्तों, लगभग आधा बिहार इन भर्ती में कंप्लीट हो जाएगा। तो आपके पास में बहुत बड़ा मौका है indian army में भर्ती होने का। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। दोस्तों ये हमारा चैनल है, इस पर आप विजिट करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो दोस्तों ये थी वो भर्ती जो कि बिहार के कैंडिडेट्स के लिए निकली हुई है। मैंने पूरी की पूरी भर्तियों की जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी नोटिफिकेशंस हैं। अगर आप इन नोटिफिकेशंस को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel ShivaOnline Classes से इन सभी नोटिफिकेशंस के लिए डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एक बात आपको और बता दूं कि army की भर्ती की जो सबसे पहले आपको अपडेट मिलती है वो आपको हमारे चैनल पर मिलती है। तो आपके लिए कोई भी ज़्यादा चैनल सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप विश्वास करते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपके लिए बिल्कुल करेक्ट भर्ती की इन्फॉर्मेशन दी जाती है दोस्तों। अगर आपके लिए कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कभी भी पूछ सकते हैं। और दोस्तों आपके जो क्वेश्चंस होते हैं आप सभी को ये भी पता होगा कि मैं हर क्वेश्चंस का आपके लिए रिप्लाई देता हूँ। एक बात आपको और बता देना चाहता हूँ दोस्तों, भर्ती निकलने से ही आप भर्ती नहीं हो जाएंगे, उसके लिए आपको तैयारी भी करना जरूरी है। तो दोस्तों जिसके लिए हम आपके लिए अपने इसी चैनल पर रिटन एग्जाम की भी तैयारी कराते रहते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर विजिट करेंगे तो आप देखेंगे हम जनरल नॉलेज की भी वीडियोस डालते हैं जो कि army के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। तो दोस्तों अगर आप हमारे जनरल नॉलेज की वीडियो को नहीं देखा तो उनको भी देखें और अपने इस भाई के चैनल को सपोर्ट करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।